भ्रष्टाचार और दीमक ये कहीं पे भी किसी भी तरीके से घुस सकते हैं। आज जो बच्चों और उनके पेरेंट्स का एक सवाल है कि क्या INDIAN ARMY के अंदर भी भ्रष्टाचार घुस गया है, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसीज में अभी और INDIAN ARMY के खास तौर जो मेरिट लिस्ट निकला है उसके अंदर से बच्चों का रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल सारे चीज क्लियर थे, लेकिन उसके बावजूद भी उस बच्चे को भर्ती से बाहर कर दिया गया। काफी सारे पेरेंट्स के कॉल्स आ रहे हैं कि सर ऐसा क्या हो गया, क्या रिश्वत की रिक्वायरमेंट है या मेरे बच्चे में क्या कमी रह गई थी। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूं, वीडियो को एंड तक देखना और खास करके अपने पेरेंट्स को जरूर भेजना जो अपने बच्चे से डीमोटिवेट हो रहे हैं, लेकिन क्या प्रोसीजर होता है भर्ती के अंदर उसके बारे में बता देता हूं। सबसे पहले नंबर पे गवर्नमेंट कोई भी वैकेंसी जो होती है उसको निकालती है और उसके बारे में आपको खुला फॉर्म आवेदन करने के लिए अपॉर्चुनिटी देती है कि आप अपना आवेदन करो अगर आपका हाइट, वेट, एज और एजुकेशन कंप्लीट है तो। सेकंड नंबर पे क्या होता है कि यहाँ पे देखा जाएगा कि दो लाख बच्चे, चाहे वैकेंसी के बारे में पता हो या ना हो, फॉर्म भर दिया जाता है। दो लाख बच्चे फॉर्म भरे, उसके बाद आपको बता देता हूं कि एक लाख सत्तर हजार बच्चों का फॉर्म एक्सेप्ट किया जाता है और बाकी तीस हजार बच्चों का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है किसी भी कारण, चाहे वो फोटो, सिग्नेचर या परसेंटेज या कोई डॉक्यूमेंटेशन के वजह से। और एक लाख सत्तर हजार में से यहाँ पे देखेंगे तो एग्जाम जब देते हैं तो पचास हजार बच्चे क्वालिफाई कर पाते हैं। आप ये देखते जाना सीक्वेंस कि पहले फॉर्म निकाला, उसके बाद दो लाख बच्चों ने फॉर्म भरा, फिर उसमें से एक लाख सत्तर हजार ही बचे, उसमें से जो एग्जाम दिया तो पचास हजार बचे। अब क्या होगा आगे, एग्जाम के बाद उनका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा जिसमें पचास हजार कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए थे अब उनका यहाँ पे फिजिकल होगा। तो फिजिकल के अंदर मोस्टली पंद्रह हजार के समथिंग बच्चे पास होते हैं। ये मैं कोई एक्यूरेट डेटा नहीं बता रहा हूं, लेकिन आपको जो डाउट है कि भ्रष्टाचार और मेरे बच्चे भर्ती से बाहर क्यों है उसका एक सीक्वेंस बता रहा हूं कि क्या होता है। पचास हजार बच्चों ने यहाँ पे फिजिकल दिया, वहां पे से पंद्रह हजार बच्चे फिजिकल पास करके कहां पहुंचे, यहाँ पे पहुंच गए। पंद्रह हजार फिजिकल अब बच्चे मेडिकल देने के लिए पहुंचे। मेडिकल में बच्चे जाएंगे, उनका आंख, कान, नाक, दांत, हाइड्रोसिल, पाइल्स वगैरह, वाइब्रेशन, फ्लैट फुट, नॉकनी सब चीज चेक करते हुए यहाँ पे पांच हजार कैंडिडेट को पास किया जाएगा। आप सीक्वेंस देख रहे हैं कि कहां दो लाख, फिर एक लाख सत्तर, फिर पचास हजार, फिर पंद्रह हजार, फिर पांच हजार, यहां पे आ गए। अब बच्चे को माइंड में पूरा सेट हो जाता है कि मेरा फिजिकल भी क्लियर हो गया था, रिटर्न भी क्लियर हो गया था, मेडिकल में भी पास होकर के पांच हजार बच्चे आ गए। तो इनके जो पेरेंट्स हैं, ये पांच हजार के जो पेरेंट्स हैं, अब ये सपने देखने शुरू कर देते कि अब मेरे बच्चे का मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। अब आगे दिखाता हूं मैं क्या होता है। यहां पे आपको इंटरनल नहीं पता होता, लेकिन इंटरनल वहां पे टोटल तेरह सौ ही वैकेंसी है, जिसके अंदर girls, boys, S C, S T, O B C जो भी कोटा इंक्लूडेड होता है, एक्स सर्विसमैन, वो सब इंक्लूड करके तेरह सौ वैकेंसी गवर्नमेंट के पास है, चाहे वो I R O हो, चाहे बी आर ओ हो, चाहे जेड आर ओ हो।
अब उस पांच हज़ार बच्चों में से सिर्फ तेरह सौ ही बच्चों का यहाँ पे मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। आप ये देखें कि किस तरीके से ये जो पास है, ये जो पांच हज़ार बच्चे हैं, इनका रिटर्न भी पास, फिजिकल भी पास, मेडिकल भी पास। अब इनके पांच हज़ार घर में सपने बुनने शुरू हो गए। अब यहाँ पे देख लीजिए कि टोटल तेरह सौ बच्चे ही इसके अंदर मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। अब ये तेरह सौ बच्चे वो बच्चे होंगे जिनका फिजिकल के नंबर, जिनका रिटर्न के नंबर, या फिर जिनका डॉक्यूमेंटेशन में कोई स्पोर्ट्स का या एन सी सी का इनका, या फिर कोई एक्स सर्विसमैन का जो कोटा होगा इसका, इन सबको मिलाकर के जो ऊपर वाले टॉप तेरह सौ बच्चे होंगे या तेरह सौ कैंडिडेट होंगे उनका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा और वो बच्चे पास हो जाएंगे। बाकी बच्चे यहाँ पे किसी तरीके से उनके अंदर कमी नहीं था, लेकिन वो सारा चीज होते होते उनके पास लास्ट में वैकेंसी ना होने के वजह से इन बच्चों को यहाँ पे आउट कर दिया गया। अब इन बच्चों को एग्जाम में मेरिट लिस्ट से छांटा गया, उसके पीछे कोई ऐसा नहीं है कि उन बच्चों के अंदर कुछ कमी है, वैकेंसी कम थी इसके वजह से उनको छांटा गया है, ना कि वो उस बच्चे के अंदर कमी है या टीचर्स के अंदर कमी है, किसी के अंदर भी। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात आता है कि अब क्या करें। अब यहाँ पे क्या करें में सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको मजदूरी, बेलदारी या गवर्नमेंट से अगर पंगा लेना है, I T I डालना है, जो मर्जी करना है, तो आप वो अपने डिसीजन पे करें। अगर आप मेरे से सजेशन लेते हैं तो मैं कहूंगा कि बच्चे आप अपनी तैयारी में दोबारा लग जाओ और आप इस तरीके से नंबर लेकर के आओ फिजिकल, रिटर्न, मेडिकल में कि आपको तेरह सौ बच्चों से बाहर ना करके आपका टॉप हंड्रेड में ही नाम आ जाए और आपका सिलेक्शन हो जाए। तो जो भी पेरेंट्स और बच्चों को डाउट था कि क्या भ्रष्टाचार चल रहा है INDIAN ARMY के अंदर, तो मुझे और भर्तियों का नहीं पता, लेकिन मैं INDIAN ARMY का कसम खा के कह रहा हूं, INDIAN ARMY में नौकरी भी कर करके आया हूं और अभी जो हालात दो हज़ार चौबीस के अंदर INDIAN ARMY का और टी ए बटालियन का है, इसमें किसी भी तरीके से फिजिकल, रिटर्न, मेडिकल में कोई भ्रष्टाचारी नहीं चल रहा है। उसके बावजूद भी अगर आपको कोई डाउट या पेरेंट्स को कोई दिक्कत परेशानी लग रहा है तो आप प्लीज मेरे ऑफिस में आकर के आप मुझसे बात कर सकते हैं। मैं आपको इसके बारे में सारी डिटेल, फुल इंफॉर्मेशन आपको तसल्ली से दूंगा। जय हिंद।